हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr P.S Tiwari, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा रेड लाइन सिम्टम का 93 तिरानवे वाला वीडियो है। इस वीडियो में भी मैं आपको कुछ दवाइयों का रेड लाइन सिम्टम बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली दवाई का नाम है टेरेंटुला, टेरेंटुला सी। इसका सिम्टम क्या है? सिनाइल अल्सर। अगर ओल्ड एज हो गई है, आप वृद्ध हो गए हैं, अगर आपको उस समय फोड़ा हो गया, अल्सर हो गया, घाव हो गया है, तो आपको जो है साइलिसिया, हिपरसल्फ, मर्कसल्फ काम नहीं करेगी। डॉक्टर हनीमन ने एज के अनुसार दवाई ठीक किया है। तो अगर ओल्ड एज में अल्सर हो गया है, सिनाइल अल्सर, तो आपको जो है Tarentula C30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लगातार ले लीजिए। आपका ओल्ड एज में आपको सिनाइल स्टेज में जो अल्सर होता है वो आपका जड़ से ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है टेबेकम। इसमें क्या होता है? सेंसिटिव टू स्मेल ऑफ यूरिन, माने यूरिन में जो बदबू आती है वो तो नाइट्रिक एसिड में है, लेकिन इसमें क्या है कि इसमें जो है सेंसिटिव है, माने इतनी बदबू आती है कि पूरा कमरा भर जाता है। सेंसिटिव टू, इसके लिए आपको टेबेकम, टेबेकम 30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लीजिए। आपका जो यूरिन का इस तरह का जो प्रॉब्लम है, जो गंध आती है वो बर्दाश्त के बाहर है, वो आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Cadmium Sulph. और इसका जो है एक रेड लाइन सिम्टम है कि साइड इफेक्ट ऑफ कीमोथेरेपी। जिनको कैंसर हो जाता है तो जब कीमोथेरेपी का डोज लगाया जाता है तो उनका बाल साले उड़ जाते हैं, उनको परेशानी बढ़ जाती है। तो भगवान करे किसी को कैंसर नहीं हो, अगर बाई चांस कैंसर हो गया हो और कीमोथेरेपी का डोज लग गया है तो उस साइड, उसके साइड से बचने के लिए Cadmium Sulph, Cadmium Sulph 30 power में चार चार बूंद करके दिन में तीन बार लगातार दीजिए, तो कीमोथेरेपी से होने वाला साइड इफेक्ट जो है ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है Chelidonium. और इसका एक रेड लाइन सिम्टम है कि इसका जो पेशेंट होता है वो जो पानी पीता है उसको प्यास लगती है, तो उसको प्यास कैसी लगती है? बॉइलिंग वाटर। वो बोलता है कि हमको ऐसा पानी दीजिए कि पानी बॉयल करता रहे। इसे याद रखिए, बॉइलिंग वाटर हार्ट तो ही है, हार्ट से बढ़कर ऊपर है बॉइलिंग वाटर। उसकी प्यास जो है बिना बॉइलिंग वाटर के नहीं प्यास बुझती है। ऐसे पेशेंट को प्रॉब्लम कोई भी हो, अगर इसी थर्स्ट पर, अगर इसकी थर्स्ट Chelidonium की तरह है कि थर्स्ट फॉर बॉइलिंग वाटर, तो उसकी कोई प्रॉब्लम हो, लीवर की प्रॉब्लम हो, चाहे एसाइटिस की प्रॉब्लम हो, अगर उसकी प्यास इस तरह की है बॉइलिंग थर्स्ट, तो जो है Chelidonium मदर टिंचर दस दस बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए, या तो Chelidonium 30 दो दो बूंद करके दिन में तीन बार दीजिए। तो ये जो एबनॉर्मल प्यास है ये जब नॉर्मल हो जाएगी, इसके साथ में जो आपके सारे सिम्टम है वो भी आपके ठीक हो जाएंगे। दोस्तों, अगली दवाई का नाम है गॉसिपियम। और गॉसिपियम का मेन रेड लाइन सिम्टम क्या है कि पेशेंट पीरियड होने वाली है, उसको कमर में दर्द हो रहा है, पेट में दर्द हो रहा है, उसका टाइम भी हो गया है और वो अंदर ही अंदर उसको सफोकेशन हो रहा है कि पीरियड होने वाला है, लेकिन फिर भी पीरियड नहीं होता है। पेशेंट को यह सेंसेशन हो जाता है कि पीरियड होने वाला है, क्योंकि जिसको पीरियड होता है उसी को अनुभव होता है ना। तो जिस महिला को पीरियड होने वाला है उसको फीलिंग हो गया लेकिन होता नहीं है, तो आपको जो है चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप जो है गोसिपियम मदर टिंचर दस दस बूंद करके दिन में तीन बार लगातार लीजिए, तो आपका पीरियड जो है जो रुका हुआ है वो ठीक हो जाएगा।
दोस्तों अगली दवाई का नाम है Oleander. Oleander 30 पावर में देना है। और इसका एक रेड लाइन सिम्टम क्या है कि आप जो खाना खाते हैं वो बिना पचे हुए, आज आप भिंडी खाए हैं, करेला खाए हैं या कोई ऐसा सब्जी खाए हैं, वो जो आज खाए हैं वही चीज़ बिना पचे हुए स्टूल के साथ में निकल जाता है। तो आप समझेंगे अरे तो हम जो कल हम खाए थे भिंडी खाए थे, आज भिंडी निकल गया। तो ऐसे सिम्टम को जब अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल में आप इसके पहले जब खाना खाए थे वही आपका बिना डाइजेस्ट हुए निकल जाता है मोशन के साथ में, तो इसके लिए भी आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप Oleander 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार कम से कम 15 दिन तक लीजिए। आप देखिए उसके बाद में आप भिंडी खाइए, आपके स्टूल में भिंडी या जो भी खाते हैं डाइजेस्ट हो जाएगा, वो स्टूल आपका नॉर्मल हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Cubeba. इसमें क्या होता है कि इसमें स्टूल जो है राइस वाटर नहीं होता है, जैसे चावल के टुकड़े होते हैं तो आपके स्टूल में चावल के टुकड़े होते हैं, राइस ग्रेन्यूल्स। अगर ऐसा सिम्टम है फिर भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप Cubeba 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार कम से कम 2 हफ्ता लीजिए, तो आपका जो स्टूल में जो चावल के दाने जैसे स्टूल आपका हो गया, ये आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Antim Tart. इसमें क्या होता है, इसकी अगर बच्चा कोई बीमार है, उसको सर्दी खांसी है, बुखार है और जो उसके घर वाले डॉक्टर को बुलाया है, तो डॉक्टर बच्चा को छुआ, उसका पल्स देखा या हाथ छुआ, बच्चा रोने लगा। उसको बीमारी कोई भी हो, बच्चा छूने से ही रोने लगता है, छूने नहीं देता है। ये बच्चे की एक मेंटलिटी है। तो बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो, अगर बच्चा छूने से रोने लगता है तो आप उसको आँख बंद करके Antim Tart दीजिए। Antim Tart 30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार दीजिए, उसकी जो भी प्रॉब्लम रहेगी वो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Podophyllum और इसका रेड लाइन सिम्टम कई बार बता दिए हैं, आज फिर उसको रिपीट कर रहे हैं कि इसमें क्या होता है, इसका इसमें जो लूज मोशन होता है प्रोफ्यूज होता है, प्रोफ्यूज होगा और पिट्यूड होगा, उसमें गंध भी रहेगी और उससे ज़्यादा जो है कमजोरी, प्रोस्ट्रेशन माने पी प्रोफ्यूज प्यूट्रिड प्रोस्ट्रेशन, कमजोरी भी रहेगी। और सबसे बड़ी बात है कि प्रोलेप्स, प्रोलेप्स ऑफ रेक्टम वो भी निकलता रहेगा, उसके बाद ठीक हो जाएगा। जितना बार लूज मोशन होगा उतना बार रेक्टम बाहर निकल जाएगा और रेक्टम फिर अंदर से चला जाएगा। तो ऐसे सिम्टम के लिए आपको जो है Podophyllum, ऐसे बच्चों को Podophyllum 30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार दीजिए, बच्चे का डायरिया ठीक हो जाएगा, जो प्रोफ्यूज होता है वो भी ठीक हो जाएगा, जो स्मेल आती है वो भी ठीक हो जाएगा और जो रेक्टम बाहर निकल आता है वो भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Mezereum, Mezereum 30 और इसका रेड लाइन सिम्टम ये है कि इसमें जो रेक्टम जो प्रोलेप्स हो जाता है, बाहर निकल जाता है, इसको आप अंदर नहीं कर सकते। इग्नेशिया में तो आप कर सकते हैं, आप अंदर कर पुश कर दिए चला गया, लेकिन Mezereum क्या है, अंदर जाएगा ही नहीं।
डॉक्टर बोले कि इसका ऑपरेशन कराइए, अब आपका रेक्टम अंदर जाएगा नहीं, तो इसके लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप मेजेरियम लीजिए, Mezereum 30 पावर का दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लीजिए और उसके बाद हफ्ता में एक बार लीजिए, तो आपका मेजेरियम से ही जो रेक्टम अंदर नहीं जा पा रहा है वो मेजेरियम से ही रेक्टम अंदर जाने लगेगा और आपका प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Phosphorus. Phosphorus 200 या Phosphorus 30, इसको आपको घर में रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो डायरिया होता है उसमें जैसे आप कल खोल दिए हैं, कल खोल दिए और पानी गिर रहा है, तो इसमें जो है पेशेंट को फील होता है कि अरे बाप रे बाप रे, ऐसा हमको डायरिया हो रहा है कि लगातार जो है जैसे पानी खोल, पानी का टोटी खोल दिया है और पानी गिर रहा है कंटिन्यू, तो इसका डायरिया ऐसे ही है, नॉन स्टॉप डायरिया, डायरिया हो, होता ही रहता है। इसके लिए आपको 30 पावर से शुरू कीजिए, 30 पावर को दिन में 2 से 3 बार दीजिए। अगर तुरंत ठीक होता है ठीक है, नहीं तो फास्फोरस के 1 एम पावर की दे दीजिए, 3 खुराक दे दीजिए, इस तरह का डायरिया ठीक हो जाएगा। दोस्तों अगली दवाई का नाम है इपिका। इपिका में क्या होता है कि इसका जो है जो डायरिया होता है हरे रंग का होता है और उसको आप हाथ से नहीं उठा सकते। जिस बच्चे को होता है उसकी माँ उसको हाथ से उठा नहीं पाती है, क्योंकि जो है चिकनाहट ज़्यादा रहती है, वो हाथ से पकड़ेगी उधर निकल जाएगा, क्योंकि फेंदा रहता है उसमें, वो भी ग्रीन रहता है। तो ऐसे बच्चों को इपिका दीजिए। इपिका 30 पावर में दो दो बूंद करके दिन में 3 बार दीजिए, बच्चों को आराम हो जाएगा और उसका जो फेंदा निकलता है हरा रंग का निकलता है, ये प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है Ranunculus Bulbosus. यह दवाई उन लोगों के लिए ज़्यादा काम करती है जो ड्रंकर्स हैं, जो ड्रंकर्स हैं और जो शराब पीना नहीं छोड़ सकते हैं। उनको अगर हिचकी आ गई है, अगर हिचकी आ रही है, परेशान है बेचारे, शराब तो छोड़ नहीं पाएंगे, उसी में हिचकी आ गई है, तो उनके लिए Ranunculus Bulbosus. तो ड्रंकर्स के पेशेंट को अगर हिचकी आती है, हिकअप आता है, तो उनको Ranunculus Bulbosus 30 पावर में दिन में 3 से 4 बार लगातार दीजिए जब तक हिचकी नहीं ठीक हो जाए। और जब अगर हिचकी बार बार आती रहे तो Ranunculus Bulbosus 200 सप्ताह में एक बार देने से ड्रंकर्स के पेशेंट को हिचकी आनी बंद हो जाएगी। दोस्तों अगली दवाई का नाम है स्टेनम, स्टेनम मेटालिकम, और इसका एक रेड लाइन सिम्टम है, यह जो है राइटर्स क्रैम्प की बहुत अच्छी दवाई है। आप जब लिखने जाते हैं तो हाथ जो है झटका से पीछे आ जाता है, यू कांट राइट, आप लिख नहीं पाते हैं। इसकी दवाई तो मैक फास्ट भी दवाई है, लेकिन जब आप लिखने जाते हैं अपना नाम या कुछ भी लिखते हैं, कलम पकड़े लिखना चालू किए और झटका हाथ उंगली जो है झटका मार के पीछे हट गई, ये आप लिख नहीं पाते हैं। तो इसके लिए आपको जो है चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप इसके लिए स्टेनम 30 पावर की दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लीजिए। हम अपने सा-, क-, कई सारे पेशेंट को राइटर्स क्रैम्प की यही दवाई देते हैं, क्योंकि लिखने के समय उंगली झटका मार के पीछे हो जाती है। तो ऐसा सिम्टम मिले राइटर्स क्रैम्प का तो आपको स्टेनम मेटालिकम 30 दो दो बूंद करके दिन में 3 बार लगातार लीजिए, और जब ठीक हो जाए तो स्टेनम 200 हफ्ता में एक बार लीजिए। आपका राइटर्स क्रैम्प चूँकि ये ब्रेन से अटैच रहता है, टाइम लगेगा, लेकिन इसी दवाई से आपका राइटर्स क्रैम्प ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैंने आपको कुछ दवाइयों के रेड लाइन सिम्टम बताया। अगर आपको ट्रीटमेंट लेना है तो आपको WhatsApp में मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आशा आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आएगा। इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए। तब तक मिलते हैं आपसे अगले ऐसे किसी वीडियो में। नमस्कार।